हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को welcome है Nandinipregnecytips पे। तो आप लोग अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत दिन बाद PCOD/PCOS पे वीडियो आ गया है, जिससे आप जल्दी pregnancy कंसीव करिएगा, क्योंकि आप लोग अगर वीडियो नहीं देखिएगा तो आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि pregnancy कैसे कंसीव करना है, क्योंकि मैंने ये एक्सपीरियंस में हूँ तो मैं आप लोगों को बता सकती हूँ, क्योंकि PCOD या PCOS या थायराइड का pregnancy कंसीव करना बहुत टफ होता है। तो अभी तक अगर मेरे पिछले वाली वीडियो नहीं देखें, देख लीजिएगा, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा pregnancy कंसीव करने में। तो आज देखिए जो जो कमेंट्स किए हैं मैं उस, उनको ये वीडियो के थ्रू बताऊंगी कि कैसे क्या करना है, आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। पहला कमेंट्स ले लेते हैं रचना जी का। रचना कुमारी ने कमेंट किया है, दी लेमन ड्रिंक तो रात को ले पीना है तो दालचीनी वाला कब पीना है? तो रचना जी, आपको दालचीनी का जो ड्रिंक पीना है वो पूरा दिन में आप कभी भी पी सकते हैं। सुबह से आप स्टार्ट कर सकते हैं, पूरा दिन पीजिए। अगर आप चाहते हैं कि हम एक ही बार पिएं तो सुबह में एक चम्मच से स्टा-, मतलब एक चम्मच पी लीजिए। अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके दिन भर में जैसे पानी पीते हैं तो पानी में अपना मिला लीजिए, थोड़ा-थोड़ा करके पी लीजिएगा पूरा दिन में। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमको एक ही गिलास में पीना है तो सुबह में पी लीजिए, जिससे दिन भर का पूरा आपका जितना भी शरीर का गन ये होगा, PCOD जैसे निकलना रहता है, जैसे सिस्ट बन जाता है ना, तो वो उसके थ्रू निकल जाएगा। तो आप दालचीनी का अगर चाहते हैं कि सुबह में ले एक चम्मच तो दिन सुबह में ही ले लीजिए, नहीं तो आप पूरा दिन का ड्रिंक बना लीजिए और एक चम्मच या डेढ़ चम्मच अपना बोतल में घोल लीजिए। ये सिंपल है। और रात में आप नींबू पानी वाला सेवन जरूर कीजिएगा। दूसरा कमेंट मैं ले लेती हूँ जागृति जी का, जिन्होंने लिखा है हिमपुस्पा क्या सही रहेगा? तो जी हाँ, हिमपुस्पा सही है पीरियड के मामले में। अगर पीरियड इनरेगुलर रहता है, जिनका नॉर्मल पीरियड रहता है ना, उनके लिए हिमपुस्पा सही है। लेकिन अगर आपको PCOD है तो उसके लिए जो आप मेडिसिन का यहाँ पे नाम लिख लिखे हैं, ये आपके लिए बिल्कुल सही है। ये बिल्कुल PCOD के लिए ही है, या फिर PCOS है या फिर PCOD है तो उसके लिए ही है। आप जो दवा यूज कर रहे हैं, जो दवा का नाम लिखे हैं, ये बिल्कुल सही है। तो हिमपुस्पा जो है ये नॉर्मल पीरियड ठीक करने के लिए है। ये PCOS या PCOD या फिर थायराइड वाला पीरियड ये सब नहीं ठीक कर सकता है। तो आपका दवा बिल्कुल सही है, आप ये यूज कर सकते हैं। तीसरा कमेंट हम ले लेते हैं शिवानी जी का। तो उन्होंने लिखा है, हेलो दी, आपने बोला था कि हस्बैंड का टेस्ट करवा लीजिए, तो आज हुआ उनका टोटल स्पर्म काउंट सत्तर एम एल और नॉन नॉन मोल्टाइड सत्तर है। तो मैं आपको बता दूं कि हाँ, मैंने आपको बोला था, क्योंकि आपने बहुत दिन से आप मेरे वीडियो देख रहे हैं और मैंने जो जो आपको फॉलो करने के लिए बोला वो आप किए और आपका PCOD भी ठीक हो गया है मेरे बताए हुए टिप्स पे और डॉक्टर के ट्रीटमेंट से। तो फिर आपको नहीं जब प्रेगनेंसी कंसीव हो रहा था तो मैंने बोला था कि आप अपना हस्बैंड का टेस्ट करवाइए, तब पता चलेगा कि हो सकता है उनमें भी कोई प्रॉब्लम हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा औरतों में ही प्रॉब्लम होती है। तो आपने मेरी बात मानी, thank. तो जैसा कि मुझे शक था बिल्कुल सही हुआ। तो आपने टेस्ट करवा के बहुत ही अच्छा किया। तो नॉन मोल्टाइज सत्तर है तो और आपका हस्बैंड का जो स्पर्म है वो ओनली टेन है, टेन ही आपका हस्बैंड का स्पर्म ज़िंदा रहता है। तो वो कम से कम फिफ्टी होना चाहिए, फिफ्टी काउंटिंग में जाना चाहिए, तभी जाके आप प्रेगनेंसी कंसीव कर पाइएगा। तो उनका फिफ्टी या सिक्सटी ऐसे कुछ हो जाएगा, या फोर्टी से भी हो जाएगा, फोर्टी भी अगर आ जाएगा ना तो ठीक है। तो टेन से प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होगा, बिल्कुल ज़्यादा ही लो है। तो आप उनको खान पान पे ध्यान दीजिए और मेडिसिन जो दिए हैं वो यूज कीजिए। रचना कुमारी जी का कमेंट्स आया है कि PCOD में मिल्क पी सकती हूँ दी या नहीं। तो PCOD है तो मिल्क पी सकते हैं, बिल्कुल फाइट मतलब जो भी आपका क्रीम है वो हटा के आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं और पी सकते हैं, या फिर काउ मिल्क भी पी सकते हैं, उसमें भी बिल्कुल लो फैट रहता है। तो लो फैट वाला ही पीजिए, क्रीम वाला दूध मत पीजिएगा। रूबी जी का कमेंट्स आया है कि आप अगले वीडियो में अपना इंस्टा का आईडी लिंक दे दीजिए दी। तो मेरा इंस्टा का आईडी है Nandini_prasad, आप सर्च कीजिएगा तो आ जाएगा। इस तरह का मेरा पिक लगा हुआ है, तो ये मेरा आईडी है। तो आप वहाँ पे जाके कमेंट्स कर सकते हैं, बातें कर सकते हैं, या फिर अपनी जो भी आपकी स्टोरी है, जो भी आपका प्रॉब्लम हो रहा है, या फिर आप कंसीव कर लिए हो या फिर कंसीव करना चाहते हो तो आप बताइएगा ज़रूर। हम अपने वीडियो के थ्रू और लोगों को मतलब बता बताएंगे, जिससे वो प्रेग्नेंट होने में उनको बहुत ज़्यादा सहायता होगा।
सहायता।
और सबसे ज़रूरी बात, अगर आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, कमेंट्स कर लीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक एक शेयर से लोगों को बहुत ही फ़ायदा होगा और वो प्रेग्नेंट होंगे। मुझे तो बहुत खुशी मिलता है जब कमेंट्स आता है कि दी मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ, मुझे बहुत खुशी होता है। Thank you so much for watching my video.